Subscribe कीजिए mechanic gyan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और आपके अपने YouTube channel mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में है जेसीबी थ्री डी एक्स और, और इसमें लगा है जेसीबी का इंजन। और दोस्तों आज इस इंजन की हम टाइपिट सेट करने वाले हैं। दोस्तों काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे हमारे पास कि सर Jcb Engine का टाइपिट सेट करके दिखाओ, Jcb Engine का टाइपिट सेट करके दिखाओ। काफ़ी दिनों से ये रिक्वायरमेंट था आप लोगों का। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम Jcb Engine का टाइपिट सेट करके दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम चलते हैं इंजन के पास। और दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये सामने में जो दिख रहा है ये है फर्स्ट नंबर सिलेंडर का दोनों रॉकर। और दोस्तों आपको टाइपिट गेज किस जगह पे लगाना है सबसे पहले तो वो बता देते हैं। तो देख सकते हैं ये रॉकर और ये रहा गेज। तो आप जब भी टाइपिट सेट करो तो गेज को किस जगह पे लगाना है आप देख सकते हैं। रॉकर, रॉकर के जस्ट नीचे और दोनों वाल के ऊपर एक एलिफेंट फुट लगा हुआ है, उसके जस्ट ऊपर, ठीक है। तो इस जगह पे आप देख सकते हैं आपको टाइपिट का जो गेज है इस पे लगाना है और आपको टाइपिट को सेट करना है। तो चलिए हम टाइपिट को सेट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो हमने एक फर्स्ट नंबर जो सिलेंडर है उसका फर्स्ट नंबर रॉकर का टाइपिट सेट कर दिया है। अब हम सेकंड का फर्स्ट नंबर सिलेंडर का जो सेकंड रॉकर है उसका टाइपिट सेट कर देते हैं। और दोस्तों टाइपिट कितने पे सेट करना है मैं हम आगे आपको बताएंगे वीडियो में। और इसका जो टाइपिट सेटिंग करने का जो टाइमिंग है कैसा मिलाना है हम वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं दोस्तों, जब भी आप टाइपिट सेट करो तो आपने इतने सारे टाइपिट सेट किए होंगे जो कि टाटा, लेलैंड, कमिंस और किर्लोस्कर इंजन जैसे का। तो आप लोगों ने देखा होगा वाल के पीछे में एक स्क्रू लगा होता है, स्क्रू के ऊपर एक लॉक नट होता है। और लॉक नट खोलने के बाद में हमें क्या करना पड़ता है, स्क्रू को कम ज़्यादा करना पड़ता है, तब टाइपिट हमारा सेट होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस इंजन में क्या है, आपको स्क्रू नहीं मिलेगा। स्क्रू तो है लेकिन वो सिंगल स्क्रू है, वो डायरेक्ट वही लॉक है और वही स्क्रू से हम कम ज़्यादा करके टाइपिट को सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई अलग से स्पेशल स्क्रू और लॉक सिस्टम नहीं दिया गया है, वो एक ही है और वो एक ही इतना टाइट होता है ताकि वो थोड़ा-थोड़ा एकदम मतलब घूमता है, मतलब यानी कि जाम रहता है, मतलब वो आसानी से मतलब लूज नहीं होगा। जो हम जितने पे सेट कर देंगे वो उतने पे ही होगा। तो फाइनली देख सकते हैं हमने एक नंबर सिलेंडर का टाइपिट को सेट कर दिया है और ये रहा तीन नंबर सिलेंडर। तो तीन नंबर के लिए हमें दोस्तों इंजन को हल्का हल्का घुमाना है, उसके बाद में इंजन को सॉरी तीन नंबर जो पिस्टन है उसको टॉप में लाना है, ठीक है। तो टॉप में लाना है और आपको अगर चेक करना है तो आप इस प्रकार से स्क्रू ड्राइवर से चेक कर सकते हैं, बट हम पुश रॉड को पकड़ के भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको पुश रॉड से नहीं आता मिलाना तो कोई बात नहीं, आप इस प्रकार से स्क्रू ड्राइवर से जो है रॉकर को दबाकर आप टॉप में ले सकते हैं पिस्टन को और उसके बाद में आप टाइपेट मिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने तीन नंबर सिलेंडर को टॉप में ले आया है और उसके बाद दोस्तों चलिए हम इसका भी टाइपेट सेट कर देते हैं। अब टाइपेट सेट कैसा करना है चलिए हम सबसे पहले आपको बता दें। जैसे ही आप टाइपेट को मिलाने के लिए इंजन को घुमाकर टाइमिंग पे ले आते हैं उस समय में क्या होता है दोस्तों, हमें सबसे पहले तो गेज लगाना होता है। लेकिन गेज कैसा लगता है दोस्तों, हमें सबसे पहले तो रॉकर को लूज करना पड़ता है और लूज करने के लिए हमें स्क्रू को खोलना पड़ता है। जैसे ही रॉकर लूज होता है उसके बाद में हमें गेज लगाना पड़ता है और गेज लगाने के बाद में दोस्तों हमें गे जो स्क्रू है उसे टाइट करना होता है। तो टाइट इतना करना होता है कि अपना जो गेज है वो जाम हो जाए। उसके बाद में हल्का हल्का लूज करना है और आपको टाइपिट गेज के हिसाब से आपको स्क्रू को सेट करना है, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने थर्ड नंबर सिलेंडर का फर्स्ट नंबर रॉकर का टाइपिट सेट कर दिया है। अब हम सेकंड रॉकर का भी टाइपेट को सेट कर देते हैं। तो सेट करने के लिए सबसे पहले हमें स्क्रू को लूज करना होगा, उसके बाद में टाइपेट गेज को फंसाना होगा उसके बीच में जो एलिफेंट फुट होता है और रॉकर के बीच में, ठीक है। और उसके बाद में आपको धीरे धीरे स्क्रू को टाइट करना है और जाम हो जाए उसके बाद में आपको हल्का हल्का लूज करना है। अब हम बताते हैं दोस्तों कि इसका जो रॉकर है कितने पे सेट करना है। तो ये आप अगर थाव के हिसाब से लेते हैं दोस्तों, पंद्रह थाव पे आप दोनों भी रॉकर को सेट कर सकते हैं। दोस्तों थाव के बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता भी है और नहीं भी है, वैसे एमएम के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को पता है और नहीं भी है। तो चलिए हम सबसे पहले तो आपको थाव और एमएम के बारे में बता देते हैं।
एक थाव का मतलब होता है जीरो पॉइंट जीरो ढाई एम एम, मतलब
अगर हम पंद्रह थाव का देखने जाए तो कितना होगा, पंद्रह दूनी तीस और सात साढ़े सात, मतलब सैंतीस साढ़े सैंतीस के आसपास होगा, मतलब zero point zero thirty seven M M के आसपास, ठीक है। तो आप इतने पे दोनों भी रॉकर का टाइपेट सेट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने तीन नंबर सिलेंडर का जो टाइपेट है हमने सेट कर दिया है और उसके बाद दोस्तों हमने इंजन को घुमा घुमा कर चार नंबर पिस्टन को टॉप में ले आया है और टॉप में लेने के बाद दोस्तों हमें चार नंबर सिलेंडर का जो दोनों टाइपेट है हमें सेट करना है। तो सबसे पहले जैसा हमने बताया था उसी प्रकार से आपको ये टाइपेट भी सेट करना है। तो हमने सबसे पहले किया था फर्स्ट नंबर सिलेंडर का और उसके बाद में तीन नंबर और उसके बाद में चार नंबर, अब उसके बाद में जो बचेगा वो होगा दो नंबर। तो चलिए हम सबसे पहले तो चार नंबर का सेट कर लेते हैं और उसके बाद में हम चलते हैं दो नंबर पे, ठीक है दोस्तों।
दोस्तों अगर आप mechanic gyan channel पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों, हम जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों अगर आपको JCB 3DX का पार्ट कैटलॉग चाहिए तो आप mechanic gyan app को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें सभी टाइप के व्हीकल, गियरबॉक्स, इंजन और मशीनरियों का पार्ट कैटलॉग मौजूद है। आप उस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों है और एक एप्लीकेशन बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है प्ले स्टोर पे और उसका नाम होगा सर्विस शेड्यूल। और दोस्तों उस सर्विस शेड्यूल में सभी टाइप के व्हीकल एंड मशीनरियों के सर्विस का डेटा रहेगा और और भी उसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें होंगी जो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा और यकीन मानिए दोस्तों आपको बहुत ही पसंद आएगा। उसमें सभी व्हीकल एंड मशीनरियों के service schedule, filter number, oil, lubricant कौन सा लगता है, कितना लगता है, वो सारा डिटेल्स उसमें आपको मिल जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने चार नंबर सिलेंडर का भी टाइपेट को सेट कर दिया है। अब उसके बाद में फिर से हमें थोड़ा थोड़ा इंजन को धीरे धीरे घुमाना है और उसके बाद दोस्तों आपको दो नंबर सिलेंडर को टॉप में ले आना है और उसके बाद में दोस्तों हमें दो नंबर का टाइपेट को सेट करना है। तो देख सकते हैं टॉप में आ चुका है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों हमें दो नंबर का जो पिस्टन है, चलिए हम उसके टाइपेट को सेट कर लेते हैं। ठीक है, तो टाइपेट कैसा सेट करना है दोस्तों हमने आपको बता दिया है। इसमें कोई लॉक स्क्रू लगता नहीं है। जैसा हम स्क्रू को हम स्पैनर से टाइट करते हैं वो बहुत जाम रहता है, मतलब हमें इसी प्रकार से उसको टाइट करना होता है। और आपको एक बार और बता दें कि देख सकते हैं हमने गेज किस जगह पे लगा है। जब भी आप टाइपेट सेट करो तो आप भी इसी जगह पे गेज लगाएं। ठीक है, ये गेज लगा है दोनों वाल के ऊपर में एक एलिफेंट फुट होता है और एलिफेंट फुट के ऊपर हमने गेज लगाया है, उसके बाद में उसके ऊपर में रॉकर है। तो चलिए देख सकते हैं हमने दो नंबर का जो सिलेंडर है उसका फर्स्ट नंबर जो रॉकर है उसका हमने टाइपेट को सेट कर दिया है। और इसके बाद हम दूसरे नंबर का जो रॉकर है उसका भी टाइपेट को सेट कर लेते हैं।
तो फाइनली दोस्तों आप JCB 3DX engine का टाइपेट इस प्रकार से आप सेट कर सकते हैं। तो हमने बता दिया दोस्तों आज की इस वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्दी अपलोड होने वाला है, वो होगा कमस्तु 130 का चेन रिपेयर का। दोस्तों अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो बस दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।